जय स्वामीनारायण दोस्तों, Akshar plants and planters में आप लोगों का स्वागत है। आज आप देख रहे होंगे जैसे ये प्लांट हम लोग लेके बैठे हुए हैं और इस प्लांट से हम लोग क्या क्रिएटिव कर सकते हैं। एक्चुअली adenium का हर प्लांट अपने आप में जो है उसके करेक्टरिस्टिक्स होते हैं। आप लोगों ने देखा होगा बहुत यूनिक यूनिक शेप जो है निकल के आते हैं adenium में, और हर प्लांट जो है उसके अंदर अपना शेप है, अपना फीचर्स हैं, और उसको अपने को कैसे निखार के कैसे उसको सुंदर बनाना है उसी के बारे में जो है आज का वीडियो हमने प्लान किया है। तो दोस्तों सबसे पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है, अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल सब्सक्राइब कर दें और वीडियोज़ आपको पसंद आते हैं ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें। तो दोस्तों वीडियो अपन स्टार्ट करते हैं। तो आप जैसे देख रहे होंगे ये पतले पतले दो adenium जो हैं हम लोग लेके बैठे हुए हैं, और ये हमने एक्चुअली किसी को दिए थे, फिर उन्होंने जिस हिसाब से केयर करी उस हिसाब से इस तरीके के ये बन गए अपने अभी। और उन्होंने क्या कहा कि साहब हमको ये पसंद कम है, आप ऐसे करो थोड़ा कॉम्पैक्ट वाला हमको दे दो और ये आपके वापस ले लो। तो मिलने वाले थे तो हम लोगों ने ज़्यादा यूँ कहा नहीं और ये हमने वापस ले लिया उनसे, थोड़े से कॉम्पैक्ट वाले जो हैं उनको हम लोगों ने दे दिए। तो इससे मेरे को आइडिया है कि अपन इसमें क्या क्रिएटिव कर सकते हैं, क्योंकि सिर्फ इनको काट दूँ, काट करके ग्राफ्ट कर दूँ तो ये तो कॉमन सी बात है। और जो इसके अंदर जो ब्यूटी निकल के आई है, बिल्कुल पतली पतली जो ब्रांचेस दोनों के अंदर लंबी लंबी आई हैं, इनको कैसे अपन जो है सुंदर बना सकते हैं। तो वही मैं काफ़ी सोचा और सोच विचारी करके मैंने ये सोचा कि जैसे टावर फॉर्म के लिए अपने हमारे मित्र हैं, सब्सक्राइबर मित्र, उन्होंने कई बार कहा कि सर टावर फॉर्म बनाइए, टावर फॉर्म बनाइए। तो टावर फॉर्म दोस्तों मैं बना सकता हूँ, मगर टावर फॉर्म के लिए स्पेसिफिक पौधे की जो है तो वो चॉइस करनी पड़ती है कि कौन सा पौधा जो है अपने को टावर फॉर्म में बनाना है, क्योंकि टावर फॉर्म के लिए जैसा चाहिए उसके लिए लंबी जड़ होनी चाहिए उसकी, ऊपर से जो है शेप इस तरीके का हो कि नीचे की तरफ पौधा पतला होता जाए और ऊपर की तरफ जो है पौधा मोटा होता जाए, उसी की टावर फॉर्म जो है अच्छी बनती है। जैसे आप लोगों ने मूली देखी होंगी, तो मूली के से आकार का अगर पौधा है जिसकी रूट ज़्यादा लंबी जा रही है और ऊपर जाके यूँ मोटाई होती जा रही है, तो उस आकार के पौधे का जो है टावर फॉर्म अच्छा बन जाता है। तो मेरे पास उस तरीके का कोई है नहीं और मैंने बना भी नहीं रखा। अगर बना रखा होता तो मैं दिखा देता आपको। और कोई उस टाइप का, मतलब मेरा कहने का मतलब ये है कि जब तक उस तरीके का पौधा आपको नहीं मिले कि जिसके अंदर वो जो काम हो सकता है या उसके अंदर उसकी ब्यूटी कैसे निखारी जाए, तब तक जो है सिंपल कोई से भी पौधे को लेके यूँ कह दो कि मैं इसका टावर फॉर्म बना रहा हूँ और देखो इसका टावर बन रहा है, तो वो उसका जो है पर्पस सॉल्व नहीं होता। जैसे वीडियो के स्टार्ट में मैंने कहा था कि हर पौधा जो है अपने आप में अलग ब्यूटी लिए हुए होता है, भले ही इसकी ब्रांचेस को अपन ने बहुत हार्ड प्रून नहीं किया हो, फिर भी जो है इस पौधे की अपनी ब्यूटी निकल के आ रही है। तो मैंने सोचा क्यों ना इस पौधे को अपन थोड़ा सा जो है एक बेल के आकार का दे दें। बेल मतलब जैसे क्रीपर होती है, ऐसे चढ़ती जाए चढ़ती जाए। और मेरा विचार ऐसे है कि जैसे समझ लीजिए कि ये वाली जो ब्रांच है मैं आपको करके दिखा देता हूँ और अपन बनाना ही शुरू कर लेते हैं एक्चुअली।
तो अपन स्टार्ट करते हैं दोस्तों। इसके लिए जो है आपको एक साफ़ ब्लेड चाहिए। आपके पास अगर तो पुरानी है तो आप उसको थोड़ा सा सैनिटाइज़ कर सकते हैं और नई ब्लेड है तो बेस्ट है। तो अपन जैसे इसको बेल के आकार का देने का प्लान कर रहे हैं और आगे क्या इसका अपन करेंगे वो भी मैं आपको बताऊंगा, आगे क्या अपने को प्रोसीजर जो है अटेम्प्ट करना है। तो सबसे पहले जो है इस प्लांट को अपन जो है कट कर लेते हैं, जिसको अपन जो है इस वाले प्लांट के ऊपर ग्राफ्ट करेंगे। तो एक स्पेसिफिक जो है मोटाई के ऊपर मैं इसको काट ले रहा हूँ। जैसे यहाँ से अपन ने इसको कट कर लिया और जैसे सिंपल सा अपना नियम है कि कट पार्ट के ऊपर के जो है अपने को पत्तियाँ हटा देनी है हमेशा, नहीं तो जो है ये इस पोर्शन के ऊपर जो है स्ट्रेस पैदा करेगा। तो अपन जो है इसकी पत्तियाँ सारी हटा देते हैं, सिर्फ न्यू ग्रोथ को छोड़ देंगे। तो इस तरीके से जो है सारी पत्तियाँ अपन ने धीरे धीरे करके बहुत तसल्ली से अपने को हटानी है। कई बार क्या होता है अपन बहुत जल्दी जल्दी हटाते हैं तो ये ऊपर की जो है न्यू ग्रोथ जो है डेलिकेट सी वो टूट जाती है और फिर नई ग्रोथ आने में पौधे को बहुत टाइम लगता है। तो बहुत सावधानी से हल्के हाथों से जो है इनको तोड़ लेना है। तो दोस्तों ये सारी जो है कंप्लीट टूट गई और तो ये सारी कंप्लीट अपन ने जो है ऊपर की ब्रांचेस तोड़ दिए हैं और ये लीव्स तोड़ दिए हैं। लीव्स तोड़ के अपन इसको जो है यहाँ पे ग्राफ्ट करेंगे इस जगह पे। तो दोस्तों जिस तरीके का अपन प्लान कर रहे हैं कि बेल के आकार का अपना पौधा बन के तैयार हो, तो अपन देख रहे हैं कि जैसे ये वाली जो ब्रांचेस हैं ये अपन इनको छोड़ सकते हैं और ये वाली जो ब्रांच है पतली वाली, इसके ऊपर अपन जो है इस वाली ब्रांच को ग्राफ्ट करेंगे। थोड़ी सी एक अच्छी सी जहाँ पे मजबूत ब्रांच हो वहाँ से जैसे थोड़ी सी पुरानी हो जाए वहाँ पे से अपन इसको कट किए हैं और कट करके इसके अंदर जो है अपन इसको छील लेते हैं थोड़ा सा। और वी शेप में जैसे इसको अपन ने कट कर लिया है। थोड़ा सा लंबा रखना है अपने को, जिससे जो है ज़्यादा सरफेस एरिया अपने जो है मिले प्लांट को कनेक्ट होने के लिए। नहीं तो क्या बहुत छोटा सा आप रखेंगे तो ये सपोर्ट भी कम कर पाएगा। और इसके अंदर जो है अपन वी ग्रूव कर लेंगे। हम्म। तो ये जो है अपन कट कर रहे हैं और वी अपने को इसके अंदर बनानी है। थोड़ा सा सावधानी से अपन करेंगे, नहीं तो क्या है कि ये ब्लेड चलने में परेशानी करेगी टेढ़ी।
और इस तरीके से जो है ये अपन ने वी पोर्शन इधर से निकाल लिया। इस वाले में किस लिए कट करना है दोस्तों, इसके पीछे भी कारण है कि अपन जब कट कर लिया वी पोर्शन तो इसके अंदर जो है इसको अपन जब दबाएंगे तो ये हिस्सा पतला हो जाएगा। अगर अपन समझ लीजिए इसके अंदर ग्रूव करें, इसको फंसाएंगे तो ये हिस्सा ज़्यादा मोटा हो जाएगा। तो ये वैसे भी पतला है तो इसके अंदर जैसे अपन ने इसको फिट किया है और जैसे जगह घट रही है अभी तो इसके अंदर थोड़ा सा कट अपन और लगा लेंगे। तो दोस्तों adenium जो है एक नाम ही क्रिएटिविटी का है। आप जितना क्रिएटिव कर सकते हैं adenium में कोशिश कीजिए उतना क्रिएटिव करें। सिंपली मैं इन ब्रांचेस को कट कर देता और कट करके फेंक देता तो कोई भी इनका अपना जो पर्पस है वो सॉल्व नहीं होता। अब अपन इसको जो है पहले ग्राफ्टिंग टेप से थोड़ा सा सपोर्ट कर देंगे। तो दोस्तों अपन जो है थोड़ा सा अपने कैमरामैन की मदद ले लेते हैं और इसको अपन जो है नीचे रख लेंगे जिससे वो पकड़ पाएँ और कैमरे को सही से उधर लगा पाएँ। तो दोस्तों अपन जो है इसको पहले थोड़ा सा सेलो टेप से टाइट बांधेंगे। ये ऊपर का हिस्सा अपन पकड़वा लेते हैं, ये पकड़ इसको ऊपर से और इसको एकदम कस के टाइट अपन बांध रहे हैं। बहुत खींचना नहीं, ऊपर निकल के बाहर जाएगी नहीं। और इसको अपन टाइट करके लपेट रहे हैं इसके ऊपर। तो जैसे मैं आपको कह ही रहा था, adenium में आप जितना क्रिएटिव करना चाहें कर सकते हैं, बहुत पॉसिबिलिटी है adenium में। आपको जैसा सुविधाजनक लगे कि मेरे को ऐसा करने में, क्योंकि सिंपली जैसे मैं बता ही रहा था, इस ब्रांच को मैं काट देता और काट करके इस पर ग्राफ्ट कर देता तो वो तो एक कॉमन प्रैक्टिस हो जाती है। और इसको जो है अपन ने जैसे टेपिंग कर ली है, तो आगे अपने पास क्या दो रास्ते हैं दोस्तों। एक तो क्या तरीका है कि इसको अपन जो है एक लंबी डंडी लें इस पे बांध दें, और दूसरा जो तरीका क्या है कि इसको अपन जो है कोई सपोर्ट वाली जगह पे सीधा खड़ा कर दें, तो इसकी वजह से जो है ये सीधा खड़ा रहेगा। आपको थोड़ा सा ध्यान क्या रखना है कि ये नीचे गिरे नहीं, और दूसरा सबसे इम्पॉर्टेंट बात कि इसको अपने को धूप में नहीं रखना है। भूल के भी अगर आप इसको धूप में रख देंगे तो जो है ये मॉइस्चर लॉस हो जाएगा इसमें से, और ये अपने को ऊपर का जो है अपना पोर्शन फेल हो सकता है। तो इस तरीके से जो है अच्छे से इसको टाइटली लपेट लेना है अपने को, और लपेट करके जब नई ग्रोथ आने लगे तब अपने को जो है इसको धूप में शिफ्ट करना है।
तो इस तरीके से अपन ने इसको लपेट दी अच्छी तरह। सारा जो है एरिया अपने को कवर कर लेना है सेलो टेप से। आपके पास सेलो टेप नहीं हो तो सिंपल पॉलीथीन से अपन कवर कर सकते हैं। तो इस तरीके से दोस्तों अपनी अडेनियम की बेल का जो है प्रारंभिक रूप तैयार हो गया है और इसको जो है अपन शेड में रखेंगे और कोई चीज़ से सपोर्ट के लिए यहाँ से इसको बांध के लगा देंगे। तो मैं इसको जो है कोशिश करता हूँ कोने में जगह देख के जहाँ छाएँ आती है वहीं पे खड़ा कर दूँगा। तो दोस्तों इस तरीके से आप भी जो है आपके पास जो भी कटिंग निकले लंबी, उसको जैसे अब अब की बार जैसे कटिंग आएगी तो इनमें से कोई ब्रांच मोटी हो जाएगी तो उस ब्रांच के ऊपर मैं उसको सेट करूँगा और आगे तक जाने दूँगा। अगर ये मोटी नहीं होंगी तो यहाँ से कट करके और नई ब्रांच लगा दूँगा। तो इस तरीके से एक जो है एक लंबी जो है बेल आकार का जो है अपना adenium तैयार हो जाएगा। तो आप भी जो है इस तरीके से कोशिश कीजिए एक्सपेरिमेंट्स करने का और देखते हैं सक्सेसफुल कितना होता है कितना नहीं होता है। मगर जैसे मैंने बताया कि क्रिएटिविटी जितना करेंगे उतना मज़ा आएगा। इन डंडियों को काट के जो कटिंग्स हैं इनको फेंक देने से कोई ख़ास लॉजिक सॉल्व नहीं होता, इनको ग्रो करने से भी, क्योंकि देसी वाली है। पर पौधा कैसे सुंदर बन सकता है उसके ऊपर अपन थोड़ा सा दिमाग लगाएं। तो दोस्तों आज का वीडियो इतना ही। Akshar plants and planters आपका अपना चैनल है, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें, लाइक करें। वीडियो देखने का बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।